बेटमा का एक मातर शास के स्वताल भगवान भरों से चल रहा है यहां ना तो डॉक्टर समय पर उपलब्ध रहते हैं और ना ही एम्ब्लेंस की सुधा है शास के स्वताल के हाल बेहाल हो रहे हैं इस समस्या को लेकर कई बार शिकायत भी की जा चुकी है लेकिन जिम्मदार अधिकारी इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं अब देखना यह है कि शासन प्रशासन इस ओर कब तक ध्यान देगा चाले अगले खबर के ओर बढ़ते हैं जो की गोरेला से हैं बात कर लेते हैं गोरेला पैंडरा मरवाही की जहां बीजेपी युवाम मोर्चा नेरोजगार एवं बेरोजगारी भत्ता की मांग को लेकर एक दिवसी धर्ना प्रदरशन करते हुए SGM कारियाले का घिराओ किया है वही प्रदेश सरकार के खिलाब जमकर नारेबाजी करते हुए सड़क पर बैटकर धर्ना प्रदरशन किया जिसके बाद SGM देव सिंग उईके को रजपाल के नाम के आपन सौपा BJP के पदाधिकारियों ने बताया कि 36 गड़ सरकार ने घोशना पत्र में युवाओं को रोजगार और 25 सो रुपए देने का बेरुजगारी भत्ता देने का वादा किया था लेकिन साड़े 3 साल बीच चुके है लेकिन युवाओं को अब तक रोजगार उपलग नहीं हो प प्रदेश के मुख्यमंत्री युवाओं से सिर्प जूप पर जूप दोल रहे हैं और उसी के खिलाब आज जिला-गॉरेला-पिंडर मरवाही के युवामोरचा के तत्वधान पर सभी युवाओं को लेकर के हम SDM महोदे का घराव करने आया है प्रदेश में साड़े तीन साल पहले जोन घोष्णाम पत्र के मार्दम से सटीगर में पांग्रेश की सरकार बनी और उन्हें अपने घोष्णा पत्म यह वादा किया था कि हम वेरोजगारों को धाई हजजारू का प्रती महिना देंगे साची साथ रोजगारों प्लप कर आएंगे लेकिन आज तक साड़े तीर साल होने के बाद भी वेरोजगारों को एक रूपिया तक नहीं मिला आज यह सरकार ब्रोजगारों की कर्दार है लगभग एक विरोजगार का एक लाग पांच अच्छार रूपया होता है यह पूर